हेलो दोस्तों, welcome back to my channel, मैं रूपम। तो आज देखिए मैं आपको पान की बेल जो है उसकी रिपोर्टिंग दिखाऊँगी फ्रेंड। देखिए मैं प्लांट लाई थी, मुझे लाने से बहुत दिन हो गए, तो ये मेरे ऐसे ही पॉली बैग में ही रखे हुए थे और बारिश होने के कारण मैं रिपोर्टिंग नहीं कर पा रही थी। तो बहुत ही अच्छा ये पूजा वाला जो पान होता है, जो पूजा में भी हम लोग चढ़ा सकते हैं, तो वो वाली ये पान की बेल है। बहुत ही अच्छा ये प्लांट होता है और बहुत शुभ माना जाता है, इसीलिए पान की बेल को अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए। इससे हमारे ये पान पूजा में भी काम आ जाते हैं और हमारे घरों के लिए बहुत शुभ होता है, अच्छी पॉजिटिविटी लेके आता है, पॉजिटिविटी लेके आता है फ्रेंड। तो ये बेल बहुत ही अच्छा है और इसमें कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं है कि जो ग्रोथ होने में ऐसा प्रॉब्लम होता है। एक चीज़ मैं आपको दिखाऊंगी, देखिए ये देखिए आसान है इसको लगाना। और यहाँ देखिए आपको इसकी रूट्स दिख रही होगी, देखिए कैसे ये अभी मैंने इसमें कोई रूट्स नहीं दिख रहा था जब मैं लेके आई थी, तभी देखिए कैसे रूट्स आपको दिख रही होगी। ये देखिए कैसे रूट्स निकल गए हैं और बहुत ही अच्छा इसे आप ग्रो कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से यहाँ से थोड़ा सा, यहाँ से आप थोड़ा सा कट करेंगे और इसको यहाँ से लगा देंगे इस स्टेम को। देखिए आपको ये भी दिख रहा होगा फ्रेंड, यहाँ से हर एक एक नोड एरिया पर से ये देखिए आपको कैसे दिखाऊं, ऐसे रुकिए एक मिनट। देखिए हर एक नोड एरिया से आपको दिख रहा होगा, देखिए कैसे रूट्स बन जाते हैं। तो बहुत देखिए हर एक नोड एरिया से ये देखिए कैसे छोटे छोटे रूट्स आपको दिख रहे होंगे। देखिए हर एक आपको इधर ये वाला देखिए, देखिए कैसे छोटे छोटे आपको रूट्स यहाँ पर दिख रहे हैं फ्रेंड। तो बहुत ही अच्छा इसे आप प्रोपोगेट कर सकते हैं। प्रो, प्रोपोगेट करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो सक होती है। और एक प्लांट से कितने कटिंग्स लगा करके आप तैयार कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छा प्लांट है। थोड़ा सा सेंसिटिव है ये कि क्योंकि इसको ये धूप पूरी प्रॉपर धूप में नहीं रखना है। सुबह की दो तीन घंटे की धूप मिल जाए वो काफ़ी है फ्रेंड। और बहुत ही अच्छा ये प्लांट होता है। तो सबसे पहले मैं इस प्लांट की मिट्टी के बारे में बताती हूँ कि मैंने इसमें मिट्टी देखिए मैं किस तरह की मिट्टी इसमें इसको पॉट में लगाने वाली हूँ। तो कलर इसके देखिए कितने डार्क ग्रीन है, बहुत ही अच्छा। न्यू पत्ता देखिए कितने लाइट थोड़े से कितने प्यारे लग रहे हैं देखने में, बहुत ही सुंदर लग रहा है। देखिए छोटे छोटे पत्ते बहुत ही अच्छे हो रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए मैं ली हूँ, ये है मेरी मिट्टी। तो मिट्टी में थोड़ी सी मेरी रेत मिली हुई है क्योंकि इसे वेल्डन मिट्टी ही चाहिए, मिट्टी ही चाहिए हल्की फुल्की, ताकि पानी उसमें खड़ा ना रहे। और पानी अगर खड़ा रहता है ना फ्रेंड तो इसकी जड़ें गलने लगती है और ये प्लांट में फंगस लग जाता है। फंगस लगने की वजह से पत्ते इसके जलने लगेंगे, काले हो जाएंगे, काले इस तरह जल जल के काले हो जाएंगे और तो फिर आप ये प्लांट आपके सर्वाइव नहीं कर पाएँगे। तो आप इसे वेल्डन मिट्टी ही दें। तो देखिए मैंने देखिए मैंने इससे तीन बार इसमें मिट्टी डाली है। तीन इस बाउल से तीन बाउल मिट्टी लिया है मैंने और तीन बाउल मैंने राइस हस्क लिया है। क्योंकि देखिए इसे एसिडिक सॉइल पसंद है तो ये राइस हस्क हमारा एसिडिक सॉइल बनाता है। तो और देखिए मैंने राइस हस्क को अच्छे से वॉश करके बोरी में बंद करके मैं रखती हूँ। देखिए अभी भी मॉइस्चर है ये और धीरे धीरे ये डिकम्पोस्ट होते जाता है अपने आप में और बहुत ही अच्छा ये न्यूट्रिशन का काम करता है हमारा ये राइस हस्क। और ये राइस हस्क मिट्टी को वेल्डन बनाता है, एसिडिक बनाता है और थोड़ा सा इसमें एयर एयरसिंग बना रहता है मतलब हवा का जो स्रोत है बना रहता है बहुत ही अच्छे से। तो फ्रेंड, और देखिए एक बाउल मैंने एक भाग इसमें, एक भाग इससे एक ही बाउल मैंने वर्मी कंपोस्ट लिया है क्योंकि आ, ये बराबर बराबर मात्रा में लिया है मैंने दोनों को और इसको मैंने एक बाउल लिया है क्योंकि देखिए वर्मी कंपोस्ट है और इसमें अभी मेरे पास साफ़ फंजीसाइड पाउडर नहीं है फ्रेंड और ना ही नीम खल्ली है क्योंकि मुझे शॉप पे मैं गई थी तो मुझे मिला नहीं तो मैं लेके नहीं आ पाई। तो कोई नहीं फ्रेंड, मैं फ़िलहाल अभी इसी से इसी को मिक्स करके मैं लगाऊँगी और फंजीसाइड पाउडर मंगवा करके फिर मैं इसका पानी में डिल्यूट करके पौधे को दे दूँगी। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ, पहले मैं मिट्टी को ले तैयार कर ली हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इस मिट्टी को मिला लेती हूँ अच्छे से और मिलाने के बाद फिर मैं इसको क्ले पॉट में ही लगाने वाली हूँ फ्रेंड। क्ले पॉट बहुत ही अच्छा होता है और माउस स्टिक मॉस स्टिक्स में इसको आप लगाइए, बीच में मॉस स्टिक को स्टेम करके आप लगा सकते हैं, इसकी बेल को सहारा दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा होता है मॉस स्टिक। तो उससे होगी ना कि बेल आपकी ऊपर की ओर चढ़ेगी और हेल्दी ग्रोथ होगा, क्योंकि मॉस स्टिक को अगर हम लोग भिगो करके थोड़ा सा रखेंगे, उसमें मॉइस्चर होल्ड करके रखता है तो हमारी बेल को बहुत ही अच्छा पानी का आ, ये थोड़ा सा बेल को पानी मिल जाता है तो उससे भी ये पानी सोखते हैं। तो फ्रेंड देखिए मैं मिट्टी को अच्छे से मिला करके वेल्डन, देखिए हल्की फुल्की मिट्टी आपको जैसे दिख रही है वैसे ही मिट्टी तैयार होगी। और वर्मी कंपोस्ट को मात्रा थोड़ा ही लें क्योंकि ज़्यादा नहीं लेना है, इसमें भी बहुत सारा न्यूट्रिशन होता है। तो कोई भी प्लांट को एक बैग न्यूट्रिशन हम लोग नहीं दे सकते हैं, धीरे धीरे करके दे सकते हैं। तो इसीलिए फ्रेंड थोड़ा थोड़ा ही करके आप करें। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरा क्ले पॉट। तो क्ले पॉट में मैंने होल कवर कर लिया है और मैंने ये देखिए ये राइस हस्क को मैं थोड़ा सा डाल दी हूँ, हल्का सा दो मुट्ठी के करीब मैं डाली हूँ इसमें। और अब मैं मिट्टी को इसमें डालूँगी।
और अपनी बेल को अभी मैंने क्ले पॉट ही लिया है। थोड़ा सा गहरा पॉट इसके लिए लेना चाहिए ताकि इसकी रूट्स बहुत जल्दी डेवलप होती है। तो जैसे कि मैंने दिखाया आपको रूट्स, देखिए ऊपर ऊपर ही ग्रोथ में कितनी ज़्यादा हो रही है। तो उसी तरीके से आप थोड़ा सा पॉट ले, मैंने आठ इंची का पॉट लिया है फ्रेंड, देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से। और बस मैंने देखिए थोड़ा मिट्टी डाली हूँ। अब मैं इसमें पौधे को डालती हूँ, उसके बाद देखूँगी मिट्टी और लगेगा तो फिर मैं उसको लगाती हूँ। तो पौधे को मैं निकाल लेती हूँ फ्रेंड, क्योंकि एक हाथ से निकलने पर रूट्स डिस्टर्ब हो जाते हैं, तो उसे मैं निकाल लेती हूँ पहले। तो देखिए फ्रेंड्स, रूट्स इसके कितने नीचे तक, कितने पूरे रूट्स भरे हुए हैं और मिट्टी भी चिकनी नहीं है, भुरभुरी है, क्योंकि मैं जिस नर्सरी से लेके आती हूँ ना, वहाँ की मिट्टी चिकनी नहीं होती फ्रेंड। वो खुद से प्लांट को तैयार करते हैं तो उनके यहाँ की मिट्टी मैं खुद से मिट्टी वहीं से लेके आती हूँ अपने प्लांट को लगाने के लिए, तो उनकी मिट्टी अच्छी होती है। देखिए बस गोबर की खाद और मिट्टी में ये मिली बनी हुई है, आ, लगी हुई है, सॉरी फ्रेंड, लगी हुई है। तो बस मैं इसको कुछ नहीं करूँगी, देखिए ऐसे ही अपने इसमें थोड़े से डालूँगी। थोड़ा सा ये ऊंचा हो जा रहा है तो मुझे इसे ऐसे गड्ढा करना पड़ेगा, देखिए, और इस तरीके से मैं लगाऊंगी। और उसके बाद देखिए मैं इसमें पौधे भर मिट्टी भरूंगी फ्रेंड। ओहो, थोड़ा सा इसे घुमाना पड़ेगा। देखिए फ्रेंड, इस तरीके से। और इसको ज़्यादा अंदर नहीं करना है फ्रेंड, जहाँ तक ये मिट्टी था ना, ये वाला, ये इस जहाँ तक ये लगा हुआ है, बस वहीं तक, यहीं तक मैं मिट्टी फिल करूँगी इसमें। और ज़्यादा मिट्टी मैं इसको ओवर पूरा भरूँगी नहीं, क्योंकि इसकी ग्रोथ भी देखिए वहीं तक अच्छी चलेगी और ये ऊपर बेल बेल ऊपर तक चढ़ेगी। बहुत ही अच्छा ये प्लांट होता है। मेरे यहाँ हमारे यहाँ नहीं था ये प्ला, प्लांट पान का, तो इसलिए मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि ले करके आऊँगी मैं। तो देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा देखिए ये मेरी मिट्टी है यहाँ तक। अभी ये पानी मैं दूंगी ना तो ये सारे इसी लेवल में मिट्टी आ जाएंगे। उसके बाद अभी मेरे पास मॉस स्टिक नहीं है तो मॉस स्टिक को मुझे ख़रीदना पड़ेगा। तो मैं इसे जब लेकर के आऊँगी तो इसमें स्टैंड कर दूँगी। और देखिए ये मेरी मिट्टी हल्की फुल्की रेडी हो गई और प्लांट लग के तैयार हो गए। और इसी तरीके से मैं फिर इसमें पानी डाल दूँगी। तो बहुत ही अच्छा, देखिए ये थोड़े से झुक गया, मुझे इसे कुछ सहारा भी देना पड़ेगा, तो बाद में मैं इसमें स्टिक दे दूँगी फ्रेंड। बहुत ही अच्छा ये पान का बेल है, बहुत शुभ होता है, तो मैं इसको इसलिए लेकर के आई। और आप भी इसी तरीके से मिट्टी तैयार करें और pan ki bel घर में ज़रूर लाएं, क्योंकि बहुत ही अच्छा होता है, जैसे कि मैंने बताया। और हम हमें पूजा में ढूंढना नहीं पड़ेगा पान। कभी-कभी देखिए इमरजेंसी में पूजा अगर कुछ ऐसा हो जाता है, छोटा-छोटा चीज़ हम लोग भूल भी जाते हैं लाने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं हल्का हल्का इसमें पानी डाल रही हूँ और पानी पूरा थोड़ा अंदर तक जाने दें, भर दें, ताकि एक बार में पानी इसमें अच्छे से हो जाए। फिर उसके बाद आप मॉइस्चर देख करके, मिट्टी को चेक करके आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो देखिए मेरी मिट्टी कितनी वेल डन है, पानी तुरंत सोख लिया। देखिए सेकेंड में ही पानी तुरंत सोख लिया फ्रेंड। तो इसी तरीके से मिट्टी आप क्या आता है बनाएँ और राइस हस्क जैसे मैंने डाला। अगर राइस हस्क नहीं है तो वर्मीकुलाइट आप मिट्टी में ऐड कर सकते हैं और इसी तरीके से आप भी रेत ऐड कर रेत ऐड कर सकते हैं। तो आप भी इसी तरीके से पान की बेल अपने घर में ज़रूर लाएँ। और मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा फ्रेंड, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही friend, okay bye, thank you.